Hello friends, welcome back to my channel. मैं Sneha. आज मैं इस टॉपिक पे बात करने वाली हूँ कि अडेनियम को हमें पानी कब, कैसे और कितना देना चाहिए। तो सीडलिंग पे भी बात करने वाली हूँ, जो मेरे प्लांट्स हैं उन पे भी बात करने वाली हूँ। तो वीडियो पूरा लास्ट तक बने रहिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और प्लीज़ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो यहाँ देखिए मेरा हिबिस्कस कितना अच्छा ब्लूम्स कर रहा है, ढेर सारी कलियाँ इसमें आई हुई है, पूरा प्लांट मेरा कलियों से भरा है। तो हम बात कर लेते हैं सबसे पहले सीडलिंग पे। तो ये है अडेनियम की सीडलिंग। तो देखिए कितने अच्छे हेल्दी ग्रो हो रहे हैं। इनको मुझे अभी वन वीक भी नहीं हुआ है इनको रिपोर्ट किए हुए, फिर भी मैंने इनको देखिए धूप में शिफ्ट कर दिया है। मतलब कि यहाँ पे सुबह की धूप आती है, सुबह की आधे घंटे एक घंटे की धूप आती है और उसके बाद दोपहर की भी धूप इसमें मतलब लगती है, लेकिन छन कर के लगती है। जो मैंने साड़ी का कवर बनाया है उससे छन कर के धूप यहाँ पे आती है। तो मतलब फिफ्टी परसेंट धूप लगती है इसमें। और ये मेरी पहले की सीडलिंग है जिसकी ग्रोथ थोड़ी सी बीच में ख़राब हो गई थी, मतलब कि ऊपर से पत्तियाँ पता नहीं क्यों येलो हो गई थी। बाकी जो प्लांट देखिए, अगर सारे प्लांट ये इस तरह से नहीं होते तो ये इस कंडीशन में होते अभी तक। ये देखिए इस तरह से होते सारे प्लांट, इतनी अच्छी ग्रोथ कर रहे होते। लेकिन कुछ एक प्लांट इसके अच्छे थे, कुछ में बिल्कुल मतलब ख़राब से हो गए थे, सबकी पत्तियाँ येलो हो गई थी। लेकिन अभी देखिए सब में न्यू ग्रोथ, ये ऐसे लग रहा है जैसे अभी न्यू सीड ग्रो शुरू हुआ है, वैसे हो गए हैं सारे प्लांट। तो जितने भी आपकी सीडलिंग है, सीडलिंग में आपको थोड़ा सा मॉइस्चर बना के रखना है, एकदम से इनकी मिट्टी को ड्राई नहीं होने देना है। जो भी आप पॉटिंग मिक्स बनाते हैं थोड़ा सा मॉइस्चर बना रहने देना है। ऊपर की टॉप लेयर जब आपको सूखी लगे, आप एक बार चेक कर लीजिए। टॉप लेयर जब आपको सूखी लगे तो आप इसको पानी दे दीजिए। बिल्कुल ड्राई रखेंगे तो सीडलिंग ख़राब हो जाएगी आपकी। ये चीज़ आपको सीडलिंग में ज़रूर ध्यान रखना है। और बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं देना है कि छोटी सी सीडलिंग गल करके ख़त्म हो जाए। रिपोर्टिंग के टाइम आप इनको इस तरह से रिपोर्ट करिए कि इसका जो रूट बॉल है, मतलब कि जो रूट के आसपास की मिट्टी या कोकोपीट जो भी होता है वो डिस्टर्ब नहीं हो। अगर वो डिस्टर्ब नहीं होता है तो आपकी सीडलिंग देखिए मैंने लगभग पाँच या छः दिन हो रहे हैं इसको रिपोर्ट किए हुए, पर एक भी सीडलिंग आप देखिए इसमें ख़राब नहीं दिखेगी आपको किसी भी तरह से। तो मैंने आपके साथ शेयर भी किया था किस तरह से हमको सीडलिंग को रिपोर्ट करना चाहिए। कुछ लोग पूरा निकाल के पूरी मिट्टी को झाड़ के रूट्स ओपन कर देते हैं। अब एक एक महीने या दो महीने की सीडलिंग को आप पूरा रूट्स ओपन कर दोगे तो उसको कम से कम एक महीने फिर से सर्वाइव करने में टाइम लग जाता है। तो सीडलिंग को आप हमेशा इसी तरह से रिपोर्ट करें। आप पहले से ही उसकी सॉफ्ट, इतनी सॉफ्ट सॉइल बनाएं कि आपको बिल्कुल मतलब उसमें कोई प्रॉब्लम ना। इनमें यही चीज़ करना है, आपको मॉइस्चर थोड़ा सा बना के रखना है। देखिए मैं भी इसको इस तरह से रखती हूँ, बिल्कुल ड्राई नहीं होने देती हूँ। सुबह एक टाइम मैं एक दिन में या फिर दो दिन में इनमें पानी ज़रूर दे देती हूँ। उसके बाद देखिए इस तरह से हमारे ग्राफ्टेड प्लांट है सारे जो मैंने खुद से ग्राफ्ट किए हैं। इनको मैंने कुछ टाइम पहले रिपोर्ट किया था। तो इनमें शुरू में थोड़ा मतलब पानी शुरू में कम ही देना रहता है। जब भी आप रिपोर्ट करें प्लांट को थोड़ा पानी कम दें, क्योंकि क्या होता है उनमें उनकी मिट्टी अच्छे से मतलब रूट्स उस समय काम नहीं करती हैं, तो थोड़ा ज़्यादा पानी देने की वजह से सड़न पैदा हो जाती है, गलने लगते हैं प्लांट। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो शुरू में आप पानी कम दीजिए और बाद में थोड़ा सा पानी मेंटेन करके रखिए। जैसे इस तरह से टॉप लेयर आपको सूखी दिखे, ये देखिए इस तरह से जब इसकी टॉप लेयर सूखी दिखे तो आप इसको पानी दे दीजिए। ये देखिए इसको मतलब आप चेक कर लीजिए। ये देखिए अगर मैं उंगली डाल के देखूँ तो नीचे तक की पूरी मिट्टी सूखी है, तो इसको पानी की ज़रूरत है, तो इसको हमको पानी दे देना चाहिए। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इसको भी पानी, इसमें अभी मॉइस्चर है तो इसको हम नहीं देंगे पानी, लेकिन इस प्लांट में मिट्टी सूखी है। और मेरा जो पॉटिंग मीडिया है वो भी मैंने आपके साथ शेयर किया था। अगर आप, मैंने मिट्टी किसी में मिलाई ही नहीं है तो मिट्टी नहीं मिलाई है, इस वजह से ये जो पॉटिंग मिक्स है बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है। तो मुझे लगभग डेली ही watering करनी पड़ती है। आपको अपने प्लांट की मिट्टी के हिसाब से ही watering करनी है, डेली पानी देने की ज़रूरत नहीं है। आप उसकी मिट्टी को चेक करिए, आधा इंच की लेयर आपको सूखी लगी मिट्टी, क्योंकि ऊपर की तो सूख जाती है, नीचे मॉइस्चर बना रहता है। तो जब आधा इंच की लेयर ऊपर की सूखी लगे आपको, तभी आप उसमें पानी दे दीजिए। मैंने उंगली डाल के देखा मेरी मिट्टी पूरी नीचे तक ड्राई, क्योंकि देखिए इसमें सबसे ज़्यादा राइस हस्क है, सैंड है और थोड़ी सी कोकोपीट भी है। कोकोपीट मैंने मिलाया था मिट्टी को, मतलब थोड़ा मॉइस्चर इसमें मेंटेन रहा है, लेकिन जो सैंड और राइस हस्क है उसकी वजह से पानी इसमें बिल्कुल रुकता नहीं है। जैसे ही पानी डालती हूँ वैसे ही पानी ऊपर से तुरंत नीचे निकल जाता है। तो इस वजह से हमको इसमें लगभग डेली ही watering करनी पड़ती है। तो यही आपको ध्यान रखना है, आपने जिस तरह से मीडिया बनाया है उसी हिसाब से आप पानी भी दीजिए। ये नहीं कि मैं आपको बता रही हूँ तो मेरे हिसाब से आप पानी देंगे तो आपका प्लांट ख़राब हो जाएगा। अगर आपने मेरे हिसाब से मिट्टी बनाई है तब तो ठीक है, अगर आपने इसमें मिट्टी मिक्स किया है या कोकोपीट ज़्यादा मिक्स की है तो फिर पानी उतना ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है। आप हमेशा चेक करके ही पानी दीजिए। adenium plant में ऐसा कुछ भी नहीं होता कि एक दिन में पानी देना है कि दो दिन में पानी देना है कि चार दिन में पानी देना है, इसकी मिट्टी को ही चेक करके हमेशा पानी दिया जाता है। तो ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखिए। बड़े प्लांट का देखिए, बड़े प्लांट में भी आपको ऐसे ही ध्यान रखना है। इनमें थोड़ा सा जब आपके प्लांट फ्लावरिंग स्टेज पे आ जाते हैं, जैसे ऐसे कलियां बन जाती है, तो इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर बना के रखना है। तो तब इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर बना के रखना है, नहीं तो इससे क्या कलियां हैं, इतनी ज़्यादा गर्मी अभी हीट आपको तो पता ही है कितनी ज़्यादा हीट इस समय हो रही है। दोपहर की धूप तो इतनी ज़्यादा तेज़ हो जाती है कि हम तो दो मिनट खड़े भी नहीं हो सकते हैं। तो आप सोचिए प्लांट की क्या हालत होगी, चाहे वो जितना भी सन लविंग प्लांट हो। अडेनियम को धूप पसंद है, लेकिन इतनी भी ज़्यादा पसंद नहीं है कि मतलब 45 डिग्री टेम्परेचर में ये बिल्कुल बिना पानी बिना उसके रह जाए। तो इस कंडीशन में आपको ध्यान रखना है, जब कलियाँ इस तरह से आपकी बन जाती हैं प्लांट में, ये देखिए ये भी मैंने ग्राफ्ट किया हुआ है प्लांट, और कितने सुंदर इसमें कलियाँ भी आ गई हैं, बहुत प्यारे प्यारे से फूल आने वाले हैं, जिनको देखकर मुझे तो बहुत ज़्यादा खुशी होगी। तो इस कंडीशन में आपको थोड़ा सा मॉइस्चर बना के रखना है। देखिए यहाँ पे मैंने पानी दिया है अभी, इसमें भी सेम मीडिया है, वही राइस हस्क और कोकोपीट सैंड, सबसे ज़्यादा फिफ्टी परसेंट तो सैंड ही होती है, फिफ्टी सिक्सटी परसेंट सैंड ही रखती हूँ मैं। तो इस तरह से मैं इनका मीडिया तैयार करती हूँ। नहीं तो क्या होगा, अगर पानी की कमी होगी, जैसे ये फ्लावरिंग वाले प्लांट हैं आपके, इनमें पानी की कमी हो जाएगी तो आपको जो फ्लावर है बहुत जल्दी ख़राब हो जाएंगे, तुरंत सूख जाएंगे। तो थोड़ा सा इनमें मॉइस्चर आपको बना के रखना है, तो ये चीज़ आप ज़रूर। और बहुत ज़्यादा प्लांट को पानी भी मत दीजिए, जैसे ऐसे प्लांट में जिसमें कभी कलियाँ नहीं बनी हैं तो इनको पानी थोड़ा कम देंगे तो इनमें कलियाँ जल्दी बनेंगी। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिए, बहुत ज़्यादा पानी देंगे तो पत्तियाँ पत्तियाँ ग्रोथ करेंगी और जो कलियाँ हैं वो नहीं अच्छे से बन पाएँगी। तो वो भी ज़रूरी है। प्लांट की कंडीशन को देख करके आप पानी चेक करके दीजिए, प्लांट की कंडीशन को देख करके पानी दीजिए। जिनमें आपको लगता है कि पानी की वजह से कलियाँ नहीं बन रही, उनमें थोड़ा कम पानी दीजिए। और जिनमें कलियाँ बन चुकी हैं उनमें पानी का मेंटेन करके रखिए पानी को, ताकि उनमें मतलब कलियाँ ख़राब ना हो जो आ चुकी हैं। और फ्लावर खिल चुके हैं उसमें भी पानी आपको ठीक से देना है, अच्छे से देना है, ताकि फ्लावर आपके बिल्कुल ख़राब ना हो, तुरंत जल्दी से सूख ना जाएँ। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और फिर भी एक बार आप हमेशा चेक करके ही पानी दीजिए। जब मिट्टी आपको सूखी लगे, नीचे आपको लगे कि मॉइस्चर मतलब नहीं है इसमें, तो आप पानी दे दीजिए। बस इतना ही ध्यान रखना है और बहुत ज़्यादा कुछ इसमें करना नहीं होता है। फंगिसाइड भी आप पंद्रह दिन महीने में एक बार ज़रूर दीजिए ताकि कोई फंगस वगैरह ना लगे। आप स्प्रे भी कर सकते हैं, आप इसके रूट्स पे भी घोल करके डाल सकते हैं। एक चम्मच एक लीटर पानी मिक्स करके आप अपने प्लांट में देते रहिए तो आपके प्लांट हमेशा हेल्दी रहेंगे। तो चलिए हम पानी दे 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 देते हैं जिस जिस प्लांट को हमको देना है पानी। तो ये देखिए इसकी मिट्टी बिल्कुल ड्राई है, तो हम थोड़ा सा पानी इसको दे देंगे। ये देखिए इतना पानी हमने दे दिया, अभी नीचे तक पहुंच जाएगा। नीचे से ड्रेन आउट भले ना हो, लेकिन नीचे तक नीचे तक की रूट्स में पहुंच जाएगा, क्योंकि हमारी जो सॉइल है बहुत ही वेल ड्रेन है। तो इसको मैंने दे दिया। बाकी अभी मैं और जो मेरे पीछे साइड रखे हैं इनकी भी मिट्टी बिल्कुल सूखी हुई है। ये देखिए यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत होती है, आप ऊपर से भी दे देंगे पानी तो कोई दिक्कत नहीं होती है। ये देखिए ऊपर से हमने इसको पानी दे दिया, पत्ते भी साफ़ हो जाएंगे और प्लांट हमारा अच्छा हेल्दी ग्रो होगा। तो ये देखिए इस तरह से जिनकी मिट्टी ड्राई थी उनको हमने दे दिया पानी। और इसमें देखिए इसमें भी कलियां बन चुकी हैं, इसकी भी मिट्टी थोड़ी सी ड्राई है, ऊपर से ऊपर की सरफेस ड्राई है, अंदर उसमें होगा मॉइस्चर, सीमेंट का गमला है उसके अंदर मॉइस्चर होगा अभी। तो थोड़ा सा हम चेक कर लेते हैं किसको पानी चाहिए या नहीं चाहिए। तो काफ़ी नीचे तक इसकी मिट्टी ड्राई है, मतलब थोड़ा सा नमी तो है लेकिन फिर भी इसको हम पानी थोड़ा सा दे देते हैं, क्योंकि अभी दिन भर पूरा दिन अभी इसको सर्वाइव करना है इतनी तेज़ धूप में, तो इसे हम थोड़ा सा पानी, थोड़ा सा क्या मतलब आधा मग जितना गमले में रिक्वायरमेंट है उतना पानी हम इसमें दे देंगे। तो इसी तरह से आप भी हमेशा चेक करके पानी दीजिए ताकि आपका प्लांट हेल्दी रहे, स्वस्थ रहे और खुश रहे। तो जब एकदम मिट्टी ड्राई हो जाती है तब आप अच्छे से ऊपर से भी इसको सावरिंग करके भी पानी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती, कोई फंगस नहीं लगता है। समर सीजन में तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, बस थोड़ा सा विंटर और रेनी सीजन में ही फंगस का अटैक ज़्यादा होता है। तो अभी तो हमने सबकी न्यू रिपोर्टिंग की है, आप यहाँ से देख सकते हैं जितने भी प्लांट मेरे सबको मैंने न्यू रिपोर्ट किया है। साल में एक बार रिपोर्टिंग इनकी ज़रूरी होती है, क्योंकि हम प्लांट को चेक भी कर लेते हैं और साथ साथ इनकी न्यू ग्रोथ, अच्छी ग्रोथ के लिए एक बार इनको अच्छा फूड देना ज़रूरी होता है। जो कि पुरानी मिट्टी लगभग ऐसा नहीं है कि हर साल करना ज़रूरी है, लेकिन अगर आप करते हैं तो आपके प्लांट बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेंगे, बहुत ही सुंदर से रहेंगे। तो सभी में कलियाँ लगभग आ चुकी हैं, आने ही वाली हैं। और इसमें सिंगल पेटल के रेड कलर के फ्लावर आते हैं। और ये मैंने ग्राफ्ट किया है, डबल पेटल रोजी एडेनियम है ये ये शायद थ्री लेयर का इसमें फ्लावर आएगा। ये इसका ये वाला मदर प्लांट है, ये देखिए, इसी की ग्राफ्टिंग मैंने इसमें की है। तो जो मदर प्लांट है उसमें फ्लावरिंग नहीं हो रही, लेकिन जो मैंने ग्राफ्ट किया है उसमें फ्लावरिंग आ गई है। इसे मैंने दो ब्रांच ग्राफ्ट की है और ये शायद येलो वाला है। मेरे पास तीन चार कलर के थे तो मैंने सभी को ग्राफ्ट किया है। ये देखिए पिंक, बेबी पिंक कलर, ये भी देखिए कितना सुंदर इसमें कलियाँ आ चुकी हैं। इसका ये मदर प्लांट है, ये वाला। ये देखिए कितनी सारी कलियाँ ढेरों सारी आई हैं। और ये मेरा वाला प्लांट पहले खिलेगा। तो बस फ्रेंड्स, बस थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन है, आप ध्यान रखेंगे तो आपके adenium plant बहुत ही हेल्दी रहेंगे। यहाँ पर देखिए जो मेरी सीडलिंग मैंने जिनको पिंच किया था, उस दिन मैंने पिंचिंग के बारे में बताया तो किसी ने बोला मुझे कि मैंने भी आपको देख करके पिंचिंग किया था, लेकिन मेरे प्लांट में एक भी ब्रांच नहीं निकली। लेकिन यहाँ पर देखिए जितने प्लांट को मैंने पिंच किया है सभी में ब्रांच निकली है। पता नहीं उनके में क्यों नहीं निकली, शायद मीडिया का बहुत ज़्यादा मतलब फ़र्क पड़ता है, आपने किस तरह से मीडिया तैयार किया है प्लांट के लिए। तो उसकी ग्रोथ के लिए मतलब कि अच्छा मीडिया होना ज़रूरी होता है, तभी वो अच्छी ग्रोथ करके अच्छी ब्रांच डेवलप कर पाता है। तो यहाँ पर देखिए कितनी सारी ब्रांचेस निकली हुई हैं। तो <laughs> बस फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।